आपका काम खतम हो गया आपने pen drive निकाल ली यह देखिए pen drive निकालने के बार आपका system lock हो जाएगा इस software के थूँ और जैसे ही आपको unlock करना है आपके system को simply आप इस pen drive को अपने system में लगाईए और आपका system unlock हो जाएगा दोस्तों यह है एक software जिसके थूँ आप अपने USB को as a key as a चाभी की तरह इस्तमाल कर सकते हैं अपने system को lock और unlock करने के लिए स्वागत है दोस्तों आपका daily tech ज्यान तो दोस्तों आज मैं आपको एक खास software के बारे में बताने वाला हूँ जिसके थूँ आप अपने pen drive को चाभी की तरह इस्तमाल कर सकते हैं अपने laptop या फिर desktop को lock और unlock करने के लिए basically आज के time में हमारे पास इतने सारे online account है Google है Facebook है Instagram है और भी बहुत सारे accounts है online और सबके password याद रखने में कभी-कभी complicated password के वज़े से हम अपने desktop का password ही भूल जाते हैं या फिर अपने laptop का इसा होता होगा शायल आपके साथ भी करेंगी बार या फिर आपने password किसी के साथ share किया हो और जो दूसरा बंदा है वो आप से बिना पूछे या आपके desktop को यूज कर रहा है या आपके laptop को open करके उसमें से कोई भी चीज़े देख सकता है इसलिए आप इस software के थ्रू अपने USB drive को as a chave as a key की तरह इस्तमाल कर सकते हैं अपने laptop को lock और unlock करने के लिए यह सबसे important चीज़ जो मैं आपको बताने वाला हूँ क्यों कि यह software totally free है इसके लिए कोई भी subscription नहीं देना है और यह totally open source है तो इसे कैसे download करना है और कैसे इसे install करना है चलिए मैं आपको बताता हूँ चलते हैं अपने laptop तो जैसे कि आप देख रहे हैं कि यह website मैं मैं open कर दिये इस website का जो link है मैं नीचे आपको description में दे रहूंगा और इस website से आप यह software download कर सकते हैं तो इस software का नाम है USB Raptor यह बहुत छोटा सा software है लगबग 12 MB का और इसके लिए आपको एक pen drive की ज़रूरत होगी इसके लिए आपको कम से सब्सक्राइब की जरूरत होगी आप उससे कम स्टोरेज वाली भी pen drive यूज कर सकते हैं बट आई सबसे पहले हम इस software को download कर लेते हैं इस software का नाम है USB Raptor जैसे कि आप देख पा रहे होंगे अगरे से download कर लेता हूं कि देख रहे हैं आप 12 MB का यह software है लगबग 12.838 MB का दोस्कों यह हमारा software download हो गया है यह zip file है हमें इसे unzip करना है तो इसे right click करके मैं unzip कर लेता हूं और extract कर लेता हूं तो यह हमारा USB Raptor software है जो unzip मैंने कर लिया है यहां पर आप देख रहे हैं यह USB Raptor XC इस पर आपको क्लिक करना है बट क्लिक करने से पहले आप अपना जो pen drive है जिसको आप चाभी की तरह इस्तिमाल करना चाहते हैं अपने PC को lock और unlock करने के लिए उसे आप अपने laptop में insert कर दीजिए कि मैं इसे इंसर्ट कर देता हूं कि इंसर्ट करने के बाद मेक शोर कि आपके pen drive में कोई भी important data ना हो तो इंसर्ट करने के बाद USB Raptor XC को हम क्लिक करेंगे दोस्तों इस तरिके का हमारा यह interface है और यहां पर आप देख रहे होंगे यहां password एंटर करने का option दिखा रहा है तो यह एक backup है in case अगर आपका जो pen drive है जिसको आपने as a key आप इस्तमाल कर रहे हैं USB Raptor के थुरू अगर वह गुम हो जाती है दिन आप इस password की थुरू भी login कर सकते हैं तो मैं यहाँ पर एक password डाल देता हूं बहुत simple सा password डाल देता हूं आप जैसे देख पा रहे होंगे आप देख सकते हैं और उसके बाद आपको जो pen drive है उससे select करना है तो मेरा जो USB drive है वो E है और उसके बाद create k3y file पर click करना है आपको तो मैं इस पर click कर देता हूं देखें यहाँ पर हमारा जो key file है k3y वो create हो गाए drive E में make sure आपको यह message दिखाई ले उसके बाद ही आपको enable करना है USB raptor को तोस्तों यह बहुत ज़रूरी है कि आप पहले k3y file create कर लें उसके बाद ही enable करें USB raptor को otherwise आपका system lock हो सकता है अगर आप advanced user है अगर आपको और भी कई सारे functions चाहिए तो आप यहाँ पर जा सकते हैं advanced configuration में इस पर क्लिक करेंगे दोस्तों पहला option है run USB raptor at Windows startup तो इसे क्लिक कर लेते हैं हम लोग और start in system tray इसे भी check कर दीजिए USB raptor always starts armed तो इस तरीके का notification आपको आएगा जब भी आपका USB raptor background में चल रहा होगा तो यहाँ पर दोस्तों enable करने से पहले मैं आपको warn कर रहा हूँ enable करने से पहले आपको यहाँ पर जाना है आप देख रहे हैं unlock file settings यहाँ पर जाने के बाद आपको आपका password अगर आपने नहीं डाला है तो आप अपना पहले password डाल लीजी उसके बाद आपने अगर k3y file generate नहीं की है तो make sure कि आपको file generate कर लें उसके बाद ही आपको predator को enable करना है otherwise आपका system lock हो सकता है इसलिए मैं आपको कह रहा हूँ कि पहले unlock file settings में जाकर यह सारे options आप कर लीजीए तो हमने जैसे कि पहले ही password डाल दिया था simple configuration में हम लोग थे और उसके बाद हमने k3y file भी generate कर लिया था तो इसलिए हमारा यहाँ का process complete हो setting में जाता हूँ अभी मैं इसे अनेवल नहीं करूंगा अनेवल करने से पहले और भी कुछ settings हैं जो हम कर सकते हैं यहाँ पे lock behavior में कुछ नहीं करना है lock features में आप जाकर अगर आप चाते हैं कि हर बार जब भी computer lock हो तो random colors display हो आप कर सकते हैं उसके बाद अगर आप चाते हैं lock होने के बाद आपका PC mute हो जाए या screen off हो जाए तो आप यह सारे settings कर सकते हैं और बाकि कोई भी settings आपको touch नहीं करनी है high security options में भी आपको कुछ touch नहीं करना है इसमें भी आपको कुछ नहीं करना है unlock file settings हमने पहले से ही कर ली है उसके बाद हमें general settings में जाना है और अब हम यह यहां पर जाके enable USB Raptor को on कर सकते हैं make sure कि आप पहले पूरी settings complete कर लें उसके बाद ही इसे enable करें one more thing मैं आपको बताना चाहता हूँ अगर आप चाहते हैं कि आपका जो USB Raptor है जैसे कि मैं आपको दिखा देता हूँ माई PC में जब आप जाएंगे आप को पता सिल जाएगा माई PC में आप pen drive को open करेंगे तो देखे यह हमारा जो unlock K3Y file है यह generate हो चुका है तो make sure यह check कर लें आप जाकर कि आपका जो K3Y file है वो generate हो चुका है generate होने के बाद ही आप USB Raptor को enable करें secondly आप अगर चाते हैं कि आपका USB drive कोई भी format ना कर सके लिकोज अगर आपका USB drive format हो गया और उसके बाद आप अपने system में USB के थूरू login नहीं कर सकते बट जो master password है जो हमने यहां पे डाला है unlock file password यहां से आप login कर सकते हैं अगर आप चाते हैं कि आपका pen drive format कोई ना कर सके तो आप यहां से इसे on कर सकते हैं फिलहाल मैं इसे on नहीं कर रहा हूं और उसके बाद last जो हमें process करना है वो हमें enable करना है मैंने इसे enable कर दिया है और इसे close नहीं करना है आपको minimize to track करना है उसके बाद मैं सारे windows बंद कर देता हूं दोस्तों जैसे कि हमारा जो system है यह आप देख रहे हैं नीचे USB reactor icons में दिखा रहा है यह हमारा system start हो चुका है अब जैसे मैं कुछ काम कर रहा हूं काम करने के बाद अगर मुझे अपना system lock करना है तो simply मैं इस pen drive को यहां से निकाल दूँ यह देखें इस तरीके से हमारे जो system है वो lock हो चुका है अब इसे open करने के लिए simply आपको pen drive यहां पे USB port में लगानी है USB port में लगाने के बाद आपका system automatically unlock हो जाएगा हम दो तीन बार try कर लेते हैं देखें इस तरीके से यह आपने pen drive निकाल दी pen drive निकालने के बाद आपका system lock हो गया है दोस्ता जैसे कि मैंने आपको बताया था अगर आपकी pen drive गुम हो जाए या फिर इसे कोई format कर दे तो भी आ आप यहाँ पे login कर सकते हैं जो आपने master password डाला था उसके मदद से तो यहाँ पे double click करना है और यहाँ पे आपका password हमने डाला था वो यहाँ पे डाल देते हैं 12345 और इसे unlock कर देते हैं तो दोस्तो इस तरीके से आप इस USB pen drive के थुरू अपने system को lock और unlock कर सकते हैं यह एक physical key ह फिजिकल चावी है जिसको आप अपने साथ लेके जा सकते हैं और जब भी आपको system को lock करना है simply आपको इस USB को निकालना है laptop से यह desktop से और आपका system automatically lock हो जाएगा मैं आपको एक बाद और करके बता देता हूं यह हमने pen drive insert कर दिया है देखिए हमारा यह नीचे जो notification है यह भी USB Raptor और simply जैसे ही आपका काम खतम हुजाए आप simply यहाँ पे pen drive इसे निकाल दीजी और आपका जो USB Raptor है वो lock कर देगा system को इसे हम फिर से unlock कर देते हैं तो दोस्तो इस तरीके से आप अपने system को lock और unlock कर सकते हैं through this physical key दोस्तो यह software totally free है इसके लिए आपको कोई भी monthly subscription नहीं देना है यह totally open source software है जैसे कि बाकी software भी market में available है बट वो subscription बेस पे हैं मतलब हर नहीं ने आपको इसके लिए pay करना होगा या yearly pay करना होगा बट यह जो software ह ही है इसके लिए आपको coldly charge नहीं देना है दोस्तो ऐसे ही और वीडियो के लिए प्लीस इस चैनल को subscribe कीजिए और share कीजिए